नमस्कार, स्वागे थे रिजैनर के पिशर्मा चैनल पर मैं हूँ खांता प्रशार शर्मा पिछले वीडियो में आपने देखा कुर्टे का कालर कैसे चड़ाया जाता है आज मैं आपको बताऊंगा कुर्टे की फिनिशिंग कैसे की जाती है तो आई ये शुरू करते हैं हाँ तो आज शुरू करते हैं कल हमने इसका कालर चड़ा लिया था आज हम इसकी फिनिशिंग करेंगे फिनिशिंग में तो हमें कुछ नहीं करना है सिर्फ इसके काज और बटन करने और बाकी सब तो तयार है तो इसके हम काज कहां कहां बनाने होते हैं वो मैं आपको बता दिता हूँ एक तो काज बनेगा इस जगे पर ठीक बाकी इसमें 4 काज़ बनेंगे इतने दूरी में हमें 4 काज़ बनाने है हमारे काज आएंगे सवा 2-2 इंची के दूरी पर ये हमारे इस जगें पर 4 काज़ आजाएंगे इस तरीक में इसमें यह बटन लग जाएंगे यहां पर और सिलीज में हमें एक तो यहां लगाना है और एक बटन हमें यहां लगाना है यह दो बटन सिलीज में लगेंगे तो अभी मैं इसके काज बनाता हूँ उसके बाद इसको हम प्रेस करेंगे इस तरह से हम इसका काज बनाएंगे उपर जब हम यहां आ जाते हैं उसके बाद थोड़ा सा धागे को टाइट करके बनाना पड़ता है ताकि इसकी गोलाई बन जाए इस तरह से धागे को थोड़ा खेंचेंगे तो इसकी गोलाई बन जाएगी जहां पर हमें बटन लगाना होता है कर दो बनाएंगे इसकी नहां पर में महumes समाई नहां से जब हम पर वार खें जहांगे टाकुड़ा को पर हमैं को तीन बार हम दागा लेते हैं एंड में इस तरीके से और तीन बार हम यहां से इसको पक्का करते है यह हमारा काज बन गया है इस तरीके से हम सारे काज बनाएंगे बटन लगाना इस बार और देख लीजे इस तरीके से हमें बटन लगाने है बटन को चिपका करने लगाना है बिलकुल थोड़ा सा उठा कर लगाना है इस तरीके से अंगुठे को इस पर टच कर लीजे इसके नीचे तो एटोमेटिकी बटन थोड़ा उठावा लग जाएगा इस तरीके से करके तीन बार पक्का कर देंगे इस तरीके से बटन लग जाएगा हमारा और हलका से उठावा रहेगा बस इस तरीके से हमें सारे बटन लगाने तो शुरू करते हैं इसकी प्रेस इसका हैं पूरा कर लिया है बटन लगा लिया है और काज भी बना लिया है इस तरीके से अब हम इसको प्रेस करते हैं मैं बताता हूं कैसे प्रेस करना है सबसे पहले हम इस जो पट्टी है उल्टी साइड से इसको प्रेस करना है और यह जो पॉकिट है इसको भी हम उल्टी साइड से प्रेस मार देंगे और यह जो कालर है इसको भी हम उल्टी साइड से प्रेस मार देंगे किस्टेर किसे? जहां कहीं हमें धागा दिखाई देता है उसको हम काट देंगे इस पॉकिट को हम इस तरह के से डबल फोल्ड करके और ऐसे सेट कर देंगे किसे अड़िए म जबल्ड कर सका देंगे चर्पूड़ टाही करही। जो हमने इस सिलाईएं की हैं इन पर हम पूरी तरह से प्रेस मारेंगे और यह जो पॉकिट की सिलाई है इसके उपर हम प्रेस मारेंगे और इन सिलाईएं पर भी आर ला कम दो लिए जो हम वहिए खूर के इसनानों परी दीलाई recuperसें मारे प्रेस इस सिलाईएं प्रेस इन सिलाँ हम वहिछी टर से बाह्ईचें मारें यहते हैं और मंझगे हैं इन विए टो बजह की जए इनसी का आती इन जएन 555 से सिल अब अब आप आप अब आप अब आप इसके बाद हम इस तर्क इसे इसको पल्टा जाता है आप इसको एक उंगली तो यहां रखेंगे और एक हाथ यहां रखके आप इस तर्क इसको पल्ट सकते है इस जगे पर हमें प्रेस करनी है जहां भी हमने सिलाईय की है वहां वहां हमें प्रेस करनी है हमने इसकी स्लीज तो प्रेस नहीं की अभी इसकी स्लीज प्रेस कर देते हैं हम रहब कर दो प्रेस कर दो कर को बंदू । हम रखब प्रेस की यहां बंदूल खिरो यहां नहीं ज़ाँ अल्या हो सुआ है कर दो सेटी जाल को करना लो दोस्टेज़ कर दिया स सबादाए। कर दो दो दोसित जाल को सांगर आए। कर दोसित 다리 कि भोस्टब एड़्यार कि भीज़ झाल कि रड़ एना है बालकर प्राओंग हुआ कचらऊ है कर लगा है यह हमने अपने कुर्टे की फिनिशिंग कम्प्रीट कर ली है आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ अभी आपने देखा कुर्टे की फिनिशिंग कैसे की जाती है अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक बटन जूर दबाईए जो लोग नए हैं उनको बता दूँ मैं हूं कांता परशाष शर्मा मैं पिछले 40 साल से इस फैसन इंडस्ट्री में हूँ जहां मैंने बड़े दिजैनर सो सेलिबिटी के लिए काम किया है इस चैनल पर मैं आपको सिखाऊंगा पैंट शर्ट, कोट, जाकिट, बिचिश, शेरवानी, टेक्सीडो कुर्ता पजामा इन सभी की सिलाई और कटिंग की पूरी जानकारी दूँगा इसके अलावा वो सभी टेक्निक में आपको सिखाऊंगा जो आपको एक अच्छा टेलर ही नहीं अच्छा डिजैनर भी बनाएगी आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए, गुडबाई